Daily current news में अभी की खबर है, क्या है अभ्यास KHANJAR? भारत और किर्गिस्तान के बीच अभ्यास KHANJAR शुरू हो गया है। इस अभ्यास को हिमाचल प्रदेश के बकलोह में आयोजित किया जा रहा है। बता दें कि यह इसका ग्यारहवां संस्करण है। यह अभ्यास 22 जनवरी से 3 फरवरी 2024 तक आयोजित होने वाला है। 20 कर्मियों वाली भारतीय सेना की टुकड़ी का प्रतिनिधित्व पैराशूट रेजिमेंट विशेष बल के सैनिकों द्वारा किया जा रहा है, जबकि 20 कर्मियों वाली किर्गिस्तान टुकड़ी का प्रतिनिधित्व स्कॉर्पियन ब्रिगेड द्वारा किया जा रहा है। इस अभ्यास का उद्देश्य पहाड़ी इलाकों में आतंकवाद और विशेष बलों के संचालन में अनुभवों और सर्वोत्तम प्रथाओं का आदान-प्रदान करना है। साथ ही इसमें विशेष बल कौशल और उन्नत तकनीकों को विकसित करने पर जोर दिया जाएगा। यह अभ्यास दोनों पक्षों को रक्षा संबंधों को मजबूत करने का अवसर देगा। आगे बढ़ने से पहले बता दें कि Drishti IAS के IAS GS foundation course live online पर 21 से 25 जनवरी तक 40% डिस्काउंट उपलब्ध है। इस कोर्स पर ईएमआई की सुविधा भी उपलब्ध है। अधिक जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें। अंत में देखते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। अभ्यास KHANJAR किन दो देशों के बीच आयोजित किया जा रहा है? ए भारत और श्रीलंका, बी भारत और बांग्लादेश, सी भारत और किर्गिस्तान या डी भारत और वियतनाम। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।